हेलो एवरीवन, अलसी या फ्लैक्सीड में कई सारे औषधि गुण होते हैं। ये हमें कई सारी बीमारियों से बचाकर स्वस्थ रखने में हेल्प करती है। अलसी में ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है। इसके साथ ही फाइबर, अल्फा लिनोलिक एसिड भी होते हैं, जो आंखों के लिए, हार्ट डिसीज़ के लिए, डिप्रेशन को कंट्रोल करने के लिए, लिवर स्लीप के लिए, बोन जॉइंट्स के लिए, आपकी स्किन और बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इसके अलावा ये बच्चों के ब्रेन डेवलपमेंट में भी हेल्प करता है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि अलसी को खाने से क्या-क्या बीस फ़ायदे हैं। इसके अलावा हम कुछ नुकसानों के बारे में भी जानेंगे और हमें अलसी कब और कितनी मात्रा में लेना चाहिए। तो आइए सबसे पहले हम ये जानते हैं कि अलसी को खाने से हमें क्या-क्या बीस फ़ायदे होते हैं। तो पहला फ़ायदा ये है कि अलसी आपके वेट को कंट्रोल करने में हेल्प करती है। इसमें बहुत सारा फाइबर होता है जो आपके वेट को कंट्रोल करने में मदद करता है। इसके अलावा इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है जो एक गुड फैट है और ये आपकी भूख को कम करके आपका वेट कम करने में मदद करता है। दूसरा फ़ायदा है कि अलसी आपके ब्लड प्रेशर को कम करती है। अलसी में लिनोलिक एसिड, लिग्निन व फाइबर होते हैं जो कुछ हद तक ब्लड प्रेशर को कम कर सकते हैं। तीसरा फ़ायदा, ये डायबिटीज़ को भी कंट्रोल करने में हेल्प करती है। अलसी में म्यूसिलेज होता है जो एक टाइप का फाइबर है और ये आपके डाइजेशन को कंट्रोल करके आपके ब्लड में ग्लूकोज को कम करता है। चौथा फ़ायदा है कि अलसी का सेवन आपकी सर्दी खांसी में भी आपको राहत दिलाता है। तो नेक्स्ट फ़ायदा ये है कि अलसी आपकी बॉडी से कोलेस्ट्रॉल को कम करती है, जो हार्ट डिसीज़ के खतरे को कम करती है। नेक्स्ट, ये आपके हार्ट के लिए बहुत अच्छी होती है क्योंकि इसमें जो ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है वो आपके हार्ट के लिए बहुत अच्छा होता है। तो सातवां फ़ायदा ये है कि अलसी आपके जॉइंट्स के पेन को कम करने में भी हेल्प करती है। इसके लिए या तो आप अलसी को खा सकते हैं या फिर हल्के गर्म सरसों के तेल में अलसी के पाउडर को मिलाकर उसे आपके जॉइंट्स पर लगाएं, इससे आपको आराम मिलेगा। आठवां फ़ायदा है इम्यून सिस्टम के लिए। बॉडी का इम्यूनिटी पावर बढ़ाने के लिए भी आप अलसी का सेवन कर सकते हैं। इसमें A L A, omega three, fibre, protein और दूसरे पोषक तत्व होते हैं जो बॉडी के इम्यून पावर को बढ़ाने में हेल्प करते हैं। अलसी आपके लीवर के लिए भी फ़ायदेमंद होती है। लीवर को स्वस्थ रखने के लिए आप अलसी के बीजों का सेवन कर सकते हैं। इससे आपको एनर्जी भी मिलेगी और आपका लीवर हेल्दी भी रहेगा। नेक्स्ट है फंगल इन्फेक्शन में फ़ायदेमंद। फंगल इन्फेक्शन के केस में भी आप अलसी के बीज का सेवन कर सकते हैं। ये एंटी फंगल और एंटीबैक्टीरियल होती है जो फंगल इन्फेक्शन से बचाती है और उसे बढ़ने से रोकती है।
अलसी किडनी के लिए भी फ़ायदेमंद होती है। इसमें मौजूद ए एल ए आपकी किडनी की प्रॉब्लम्स को कुछ हद तक कम कर सकता है। तो किडनी की प्रॉब्लम से बचने के लिए भी इसे आपकी डाइट में शामिल करें। नेक्स्ट उपयोग है पेट की सूजन या गैस्ट्राइटिस के लिए। सही वक्त पे खाना ना खाने, ज़्यादा तेल मसाले वाला या बाहर का खाना खाने से पेट में सूजन या अल्सर हो सकता है। इससे बचने के लिए आपके खान पान को सुधारें और आहार में अलसी को शामिल करें। अगला उपयोग है ब्लड शुगर के लिए। बॉडी में ब्लड शुगर का कंट्रोल में रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसके उतार चढ़ाव से आपको डायबिटीज़ हो सकती है। तो ब्लड शुगर को कंट्रोल में रखने के लिए भी आपकी डाइट में Flax सीड को शामिल करें। नेक्स्ट है बुखार में अलसी का सेवन। इसे कई सालों से आयुर्वेदिक औषधि के रूप में उपयोग में लाया जा रहा है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं जो बुखार से बचाव कर सकते हैं। तो Flax सीड का नेक्स्ट यूज़ है पिंपल्स के लिए। आप पिंपल्स को ठीक करने के लिए कोई भी क्रीम, फेस वॉश या जो भी उपयोग करते हैं, उसके अलावा अगर आप अलसी को भी शामिल करें तो कुछ हद तक इनसे छुटकारा मिल सकता है। इसके लिए आप अलसी को पीस कर फेस मास्क की तरह लगा सकते हैं। नेक्स्ट है एंटी एजिंग के लिए। अगर समय से पहले आपको रिंकल्स हो गई हैं तो उन्हें भी आप अलसी की हेल्प से ठीक कर सकते हैं। इसके लिए आप या तो अलसी को खा सकते हैं या उसका तेल लगा सकते हैं। इसमें कई सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो एंटी एजिंग की तरह काम करते हैं और रिंकल्स को कम कर सकते हैं। नेक्स्ट उपयोग है बालों को झड़ने से रोकने के लिए। अलसी में प्रचुर मात्रा में vitamin, omega three fatty acid, protein और अन्य पोषक तत्व होते हैं जो बालों को जड़ों से मजबूत बनाते हैं और उनका झड़ना रोकते हैं। नेक्स्ट है डैंड्रफ के लिए अलसी का यूज़। अगर आपको डैंड्रफ है तो आप आपके बालों में अलसी के तेल की मालिश कर सकते हैं। ये एंटी फंगल, एंटीबैक्टीरियल होती है जो आपकी डैंड्रफ और स्कैल्प की खुजली को कम कर सकती है। नेक्स्ट है ये आपके नेल्स को मजबूत करती है। तो इसका नेक्स्ट यूज़ ये है कि ये आपके ब्रेन पावर को बढ़ाती है, साथ ही साथ एनीमिया और जॉइंट्स के पेन को दूर करती है।
चलिए अब जान लेते हैं अलसी खाने का सही समय और तरीका। आप अलसी को पाउडर के फॉर्म में खा सकते हो। आप अलसी के बीजों को 10 मिनट के लिए गर्म पानी में भिगो दें, फिर खाएं। ध्यान रखें, अगर आप अलसी खाते हैं तो पानी बहुत पीजिए। अलसी के लड्डू बनाकर भी आप खा सकते हैं। अलसी खाने का सबसे अच्छा समय सुबह नाश्ते के साथ होता है। एक दिन में आपके लिए एक टेबलस्पून या 10 ग्राम अलसी काफ़ी होती है और ज़्यादा से ज़्यादा आप 40 ग्राम अलसी खा सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। अलसी खाने के कुछ नुकसान भी होते हैं, जैसे ज़्यादा खाने से आपका पेट खराब हो सकता है। अगर आपको लो बीपी की प्रॉब्लम है तो वो भी बढ़ सकती है। तो ये थे अलसी खाने के फ़ायदे और नुकसान। साथ ही साथ हमें अलसी कब और कैसे खाना चाहिए। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye and take care.